नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, मैंने आपको लिए यूपी के जितने भी ज़िले हैं उनको याद करने के लिए आपके लिए मैप के माध्यम से आपको पहले मंडल का वीडियो एक प्रोवाइड कराया था। उसके बाद मैंने आपको यूपी के उनतीस ज़िले सेकंड वीडियो में कराए थे, जिसमें मैंने सात मंडल कवर किए थे। उसके बाद सेकंड वीडियो जो था जिसमें मैंने आपको छः मंडल कवर किए थे, उसमें जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स आए थे उनको सभी को मैंने ट्रिक के माध्यम से एक सरल तरीके से मैंने आपको याद करा दिए थे। और अब मैं आज आपका वीडियो नंबर तीन देने वाला हूँ और इस वीडियो में मैं आपको जितने भी आपके जो नीचे का जो आपका यूपी है, यानी जो आपका नीचे का जो एरिया है यूपी का, उसको मैं आपको करा दूंगा। तो आपको देखो अपर एरिया कराया, फिर मिडिल एरिया कराया, इसके बाद आपको जो लोअर एरिया है उस एरिया के जितने भी आपके मंडल हैं, जिसमें पांच मंडल आपके हैं और उनके जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको मैं इस वीडियो में कवर कराने वाला हूँ। तो आपको पूरे याद हो जाएंगे, बहुत जल्दी याद हो जाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, सब कुछ समझाता हूँ आपको वीडियो में। तो देखिए साथियों, ये आपका पूरा यूपी का मैप है, जिसमें आपको मैं समझा दूं इसमें मैंने क्या क्या करा दिया आपको, तो मैंने आपको भी बताया भी। तो देखिए इसमें इसमें देखिए मैंने पहले जो आपका ये वाला जो एरिया दिख रहा है, इसमें आपके सात मंडल थे, ठीक है, इनके सभी के डिस्ट्रिक्ट करा दिए। मिडिल एरिया था, मिडिल एरिया में आपके कितने मंडल थे, तो आपके छः मंडल थे, इनको भी मैंने करा दिया। और जो लोअर एरिया है, ये जो लोअर लोअर पार्ट है, इसमें आपके पांच मंडल हैं। इन पांच मंडलों को इस वीडियो में कराऊंगा। ये वीडियो नंबर आपका वन में कराया, ये वीडियो नंबर टू में कराया, ये वीडियो नंबर तीन में आपका आज कराने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छी तरीके से याद हो गया होगा, आप एक एक देख देख के आप बता सकते हो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है कौन सा नहीं है। तो मैं चलो इसका थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझा सकूँ। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। लोअर जो आपका यूपी जो निचला स्तर है, इसको इसमें आपका जो निचला पार्ट है उसको करते हैं। तो पहले मैं इसका क्या कर रहा हूँ, बॉर्डर लाइन कर दे रहा हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो इसके सभी डिस्ट्रिक्ट्स छांटने में, ठीक है। तो इसमें मैं बॉर्डर कर दे रहा हूँ, ठीक है, बॉर्डर कर दे रहा हूँ मैं इसमें। चलिए ये बॉर्डर कर दे रहा हूँ मैं, इसमें सही से देखता जाऊँ कहीं ऊपर वाला एरिया ना बॉर्डर में आ जाए, ठीक है। देखो चलिए चलिए, और यहाँ पे चलो पहले मैं नीचे कर लेता हूँ, उसके बाद बताता हूँ आपको, ये आगे का मैं करता जाऊँगा इसमें। तो देखिए इसमें नंबरिंग करूँगा, तो पहले जो नंबरिंग हो चुकी है शायद वो आपकी सत्तावन तक हो चुकी है, सत्तावन जिले करा चुका हूँ मैं, आज अट्ठावन से स्टार्ट करूँगा। तो ये फिफ्टी एट, ये फिफ्टी नाइन, ठीक है, ये आपका सिक्सटी हो जाएगा, सिक्सटी। तो अब ये कौन कौन से जिले हैं याद कर लीजिएगा। ये है आपका जालौन, क्या है, जालौन, जालौन है, ये जालौन जिला है। मंडल कौन सा है, तो ये मंडल झांसी है, ये झांसी, झांसी है, ये क्या है, झांसी है। और यहाँ पर ये जो साठ है वो आपका ललितपुर है, क्या है, ललितपुर, याद कर लो, जालौन, झांसी, ललितपुर, जालौन, झांसी, ललितपुर, ये तीन ही डिस्ट्रिक्ट आते हैं झांसी मंडल के अंतर्गत। ओके, कितने आते हैं? तीन ही आते हैं झांसी मंडल के अंतर्गत, आपके तीन ही आते हैं। तो इनको आप अच्छे तरीके से याद कर लो, ये तीन मंडल आपके आते हैं झांसी के अंतर्गत। ओके, चलिए आगे बढ़े। ठीक है, तो अब हम दूसरा करते हैं। तो दूसरा मंडल में आ जाता हूं मैं, और यहाँ से ठीक है, चलो झांसी के बाद कौन सा मंडल आता है? चित्रकूट मंडल। तो यहाँ पर जो इकसठ नंबर पे आपको दिख रहा है ये कौन है? तो ये है आपका हमीरपुर, और इसके नीचे ये आपका महोबा हो गया। ठीक है, महोबा हो गया, हमीरपुर महोबा, हमीरपुर महोबा, हमीरपुर, हमीरपुर महोबा। ये आपका क्या है? तो ये आपका बांदा हो गया। इसमें मैं पहले नंबरिंग कर दूं, ये तिरसठ नंबर पे हो जाएगा, ये बांदा हो गया, और ये चौंसठ नंबर पे हो जाएगा, इसे बोलेंगे हम चित्रकूट। तो इकसठ नंबर पे क्या है? तो इकसठ नंबर पे आपका है हमीरपुर, हमीरपुर। ठीक है, बासठ नंबर पे क्या है आपका? तो ये है आपका महोबा, महोबा, महोबा। नेक्स्ट देखें तिरसठ नंबर, तिरसठ नंबर पे है आपका बांदा, बांदा। ठीक है, और नंबर चौंसठ पे आपका कौन है? तो चौंसठ पे आपका है चित्रकूट, चित्रकूट, ये चित्रकूटी मंडल है। ठीक है, चित्रकूट, चित्रकूटी मंडल है। तो इस तरीके से याद कर लो। ठीक है, पहला हमीरपुर, नीचे उसके महोबा, फिर आगे बांदा, और बांदा से आगे चित्रकूट। हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट, हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट, हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट, हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट। कर लोगे ना? हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट, हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट। ओके, चलो अब आगे का मंडल करते हैं। इसको हटाओ, इसको हटाओ, आगे का मंडल देखते हैं। ये हो गया आपका कौन सा मंडल? तो ये आपका चित्रकूट मंडल हो गया, हमीरपुर महोबा बांदा चित्रकूट। ओके, चलो आगे करते हैं, पहले इसकी लाइन खींचता हूँ। ठीक है, तो ये आपका हो गया, ये आपका हो गया। ठीक है, ठीक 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 है। चलो अब यहीं तक हूँ, पहले इसका नंबरिंग कर लूँ, उसके बाद मैं आगे बढ़ाता चलूँगा सीधा साथ साथ ही। तो यहाँ पर ये हो गया आपका चौंसठ नंबर, चौंसठ, पैंसठ, छियासठ और ये सड़सठ। ठीक है, इसी क्रम में याद करना है। चौंसठ पे कौन है बताओ? तो चौंसठ, अब पहले ये देखो कौन से मंडल में हम प्रवेश कर चुके हैं। तो प्रयागराज मंडल में प्रवेश कर चुके हैं हम लोग। किसमें? प्रयागराज मंडल में प्रवेश कर चुके हैं। तो ये चौंसठ नंबर पे फतेहपुर, फतेहपुर, फतेहपुर। पैंसठ पे आपका कौन है? तो पैंसठ पे आपका है ये आपका हो जाएगा कौन सा? कौशाम्बी, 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 सांबी, ये आपका कौशाम्बी हो गया। फिर आपका छियासठ नंबर पे हो जाएगा आपका क्या? प्रतापगढ़। क्या? प्रतापगढ़, प्रतापगढ़। छियासठ में आपका प्रतापगढ़ हो गया। नेक्स्ट आपका सड़सठवें नंबर पे आपको जो मिलेगा वो आपका है यहाँ पे कौन सा मंडल है? प्रयागराज मंडल। तो प्रयागराज, प्रयागराज याद कर लो। चौसठ फतेहपुर, पैंसठ कौशाम्बी, छाछठ प्रतापगढ़, फिर प्रयागराज। तो फतेहपुर, फतेहपुर, फतवा, मान लीजिए किसी का फतवा निकल गया, ठीक है, किसी का फतवा निकल गया, मान लीजिए फतवा निकला कौशाम्बी का, कौशाम्बी कोई मान लीजिए लड़की है तो आ, या मान लीजिए देखिए लेडीज हैं कोई, तो उनका क्या निकल गया? फतवा निकल गया। आप फतवा तो सुनते ही जानते ही हो, तो फतवा निकल गया उनका। तो फिर वो क्या करें, तो वो सीधा प्रतापगढ़ से होते हुए सीधा प्रयागराज पहुंची। प्रयागराज कहाँ पे? तो ये पहुंची यहाँ पे हाई कोर्ट में, प्रयागराज हाई कोर्ट में पहुंची। तो फतेहपुर, दूसरा कौशाम्बी, तीसरा आपका प्रतापगढ़ और चौथा आपका प्रयागराज, यानी चौसठ, पैंसठ, छियासठ, सड़सठ। याद हो गया? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे नंबरिंग कर लो, ये नंबरिंग कर लो, लीजिए नंबरिंग कर दे रहा हूँ। अब किस मंडल में जाएंगे हम? वाराणसी मंडल में। और यहाँ पे देखिएगा, इसको लाइन खींच दे रहा हूँ, तो ये पता होगा आपको, ये जो ऊपर का जो एरिया आपको दिख रहा है ये आजमगढ़ का है। आजमगढ़ से ये म, ये मऊ आ मऊ आ गए और मऊ के आगे ये बलिया चले गए, ठीक है, ये बलिया वाला ऊपर वाला आजमगढ़, ये रहा आजमगढ़, ये मऊ, ये बलिया, ठीक है, उधर का गया। अब अब कौन सा मंडल आएगा? तो पहला आपका हो गया झांसी मंडल, दूसरा आपका हो गया चित्रकूट मंडल, तीसरा प्रयागराज मंडल और चौथा आपका हो गया वाराणसी मंडल। तो वाराणसी मंडल में नंबरिंग कर दे रहा हूँ, ठीक है, चलो नंबरिंग कर देता हूँ। पहला नंबरिंग यहाँ पे सड़सठ तक हो गया, ये अड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, ये हो गया नंबरिंग। तो अड़सठ पे कौन है? अड़सठ पे आपका है जौनपुर। कौन? जौनपुर, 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 ठीक है। उनहत्तर, तो उनहत्तर पे जो नंबर है वो आपका यहाँ पे उनहत्तर लिख दीजिए, यहाँ पे उनहत्तर का लिख देते हैं, तो ये आपका वाराणसी हो जाएगा, वाराणसी, वाराणसी हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका जो सत्तर है, सत्तर पे कौन सा हो जाएगा? तो सत्तर पे आपका हो जाएगा यहाँ वाराणसी के नीचे सीधा, तो सीधा हो जाएगा यहाँ पे आपका जालौन वाला, वो चंदौली वाला, ठीक है, चंदौली का ये हो जाएगा, सॉरी चंदौली देख लीजिए इसे, चंदौली, चंदौली, ये चंदौली का हो गया। चंदौली के बाद ऊपर हो गया ये आपका गाजीपुर वाला, ठीक है, इकहत्तर पे है गाजीपुर, तो गाजीपुर लिख लो कहीं भी, इकहत्तर निकाल के चलो इधर लिख दे रहा हूँ गाजीपुर, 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 ठीक है, इकहत्तर पे क्या है? गाजीपुर है। अब याद हो गया, देखो पहला जौनपुर, दूसरा वाराणसी, तीसरा चंदौली और चौथा मतलब इकहत्तरवां नंबर पे कौन है? तो जालौन। देखो इस तरीके से कर लो, जौनपुर किसी के सर में जूं हो गए, ठीक है, श्री के सर, किसी के सर में क्या हो गया? जूं हो गया, जूं हो गया तो उसके जो बाल थे, बाल का मतलब वाराणसी, जो हो गए वाराणसी मतलब बाल से याद कर लो। चंदौली तो उसकी जो चांद थी, चंदौली मतलब जो उसकी चांद थी वो कैसी हो गई? गाजीपुर मतलब गंजा हो गई। क्या हुआ? किसी की चांद में क्या हुआ? जूं हो गई। जूं का मतलब जानते हो, जिसे हम हिंदी में सॉरी इसे डींगर बोलते हैं, ठीक है, <laughs> ये जैसे दीमक होता है उसी तरीके से। तो ये जौनपुर हो गया। जौनपुर के बाद दूसरा क्या हो गया? बाढ़, बाल वाराणसी, चांद चंदौली और गंजा तो गाजीपुर। तो जूं हो गए और जूं हो गए किसमें? बाल में हो गए, जूं बाल में ही होंगे। चांद कैसी हो जाएगी? गंजा। तो जब जूं हो जाते थे, क्या जब हम छोटे थे बचपन में, जैसे मान लो चांद में जूं हो गए तो पिताजी क्या करते थे, सीधा जा कर के गंजा घुटवा देते थे, यानी आपका सीधा बाल मुड़वा देते थे आपके। जब बाल मुड़वा देते तो कैसे हो जाते हम? गंजा, तो गाजीपुर हो जाएगा। जूं हो गए तो बालों को पिताजी ने जो चांद थी उस पर मुड़वा दिया और मुड़वा दिया तो हम गंजा हो गए। तो पहला जौनपुर, वाराणसी, चंदौली और आपका हो जाएगा गाजीपुर। याद हो गया ना। अब तीन रह गए किसके? तो तीन रह गए आपके ये मिर्जापुर के। तो जो मिर्जापुर वेब सीरीज थी वो तो आपने देखी होगी, ठीक है, तो भाई उसी के हैं। ये आपका आ गया सत्तर के बाद इकहत्तर हो गया ना, इकहत्तर हो गया, कहीं गड़बड़ सड़बड़ हो गया क्या? इकहत्तर, ये बहत्तर, तिहत्तर, ये चौहत्तर, एक भाई में गलती।
ठीक है, तो ये आप ज़रूर से मैनेज कर लीजिएगा, ये जो गलती हो गई है इसमें। और इसके बाद आप देखिएगा तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ, ये जो तिहत्तर नंबर पे आपको दिख रहा है, कौन तिहत्तर नंबर पे जो आपको दिख रहा है, ये वाला तिहत्तर नंबर पे, इसे भदोही बोलते हैं। ये आपका हो गया मिर्ज़ापुर, और ये आपका हो गया पचहत्तर नंबर पे कौन सा, तो सोनभद्र हो गया। तो सबको या, दोनों के तीनों को याद कर लो। पहला भदोही, यानी तिहत्तर नंबर पे भदोही है, चौहत्तर नंबर पे आपका कौन सा है, तो चौहत्तर नंबर पे आपका हो गया यहाँ पे ये मिर्ज़ापुर, और पचहत्तर नंबर पे आपका हो गया सोनभद्र। ठीक है, सोनभद्र हो गया। तो अब ये हो गया कि नहीं हो गया? तो अभी कहीं आवाज़ चली गई हो तो आप फिर से इसको मैं रिपीट कर दे रहा हूँ एक बार के लिए, ताकि आप इसे और अच्छे समझ पाएँ। तो देखिए, पहले मैंने यहाँ पे जौनपुर वाला कराई दिया है, जिसमें जौनपुर में पहला ये जौनपुर हो गया, उनहत्तर नंबर पे आपका, सत्तर नंबर पे आपका यहाँ पे वाराणसी हो गया, चंदौली हो गया, गाजीपुर हो गया। तो इसमें मैंने बता दिया सर में जूँ हो गए हैं, जूँ हो गए हैं तो क्या करा, बाल, बाल देखिए सर में जूँ हो गए तो सर पे क्या होते हैं, बाल होते हैं। तो बाल पिताजी ने क्या करा, वो आपकी चांद को मुड़वा दिया, मुड़वा दिया नहीं गंजा करा दिया आपका। तो इस तरीके से याद कर लो। फिर भदोही हो गया आपका, मिर्ज़ापुर हो गया, इसके बाद आपका सोनभद्र हो गया। तो मैंने आपको देखो सब कुछ करा दिया। अभी भी कहीं से थोड़ी बहुत आवाज़ आवाज़ इधर उधर हो गई हो तो आप ज़रूर से मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, तो आप इसको अच्छे से समझ सकते हो। ओके, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अच्छा लगा तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। Okay, thank you.